लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए कम बजट में खुद का आश्याना खरीदने की तलास में जुटे होम सीकर्स के लिए या अच्छी खबर है मसूर भवन निर्माता यूनिमैक्स वर्ल्ड ने तलोजा फेश टू के घोट परिसर में महच चौदा लाग की कीमत में बजट होम लांच किया है पहला घर के नाम से लांच किये गए इस हाॉसिंग प्रोजेक्ट में वन आरके से लेकर टू बी एचके के फ्लाइट उपलब्ध है पनवेल मनपा के नेता प्रतिपक्ष्य प्रीतम मातरे ने इसकी लांचिंग करते हुए विश्वास जताया किया उन लोगों के सपने पूरे करने का बड़ा जर्या बनेगा जो अभी तक अपना घर नहीं खरीद पाए है वहीं Unimax के CMD मुहमद इसराइल सेख ने इसे कम बजट में अच्छी लोकेशन पर खुद कास या ना पाने का बहतरीन मौका बताया और सबसे लाब उठाने की अपील की देखिये रिपोर्ट कि अवड़ करोंड़ में आताओ मौका जाइंट सेखिये टारीज़ को बहते है कि अवड़ोर्ट तलोजा फेश टू के घोट परिसर में मशूर भवन निर्माता यूनिमैक्स वार्ड ले सामान ने लोगों के लिए पहला घर लांच कर दिया है प्राइम लोकेशन पर बेहतरीन एलिवेशन के साथ बन रहा यह 124 मकानों का अफोर्डेबल हाॉसिंग प्रोजेक्ट है जहां सिर्फ 14 लाग कीमत में मकान मिल रहे हैं आज पनवेल मनपा के नेता प्रतिपक्ष प्रितम मात्रे ने प्रोजेक्ट की ग्रैंड लॉंचिंग की इस दोरान बड़ी संख्या में रियल स्टेट से जुड़े लोग मौजूद थे मुक्यातिती प्रितम मात्रे ने पहला घर को आम लोगों के घर का सपना पूरा करने वाला प्रोजेक्ट बताया और यूनिमैक्स वर्ल्ड के CMD मुहम्मद इसराइल शेख और उनकी पूरी टीम की सराहना की पहली बात में मेरे मित्र और यूनिमैक्स के CMD इसराइल जी और उनके पूरे पार्टनर्स और उनके पिता जी जो चेर्मन है इस कंपनी के उनको मैं बदाई देता हूँ कि घोडगाओ में और पन्वेल मुनसिपल कॉर्पोरेशन एरिया में उन्होंने ये प्रोजेक्ट लॉंच किया और इसका नाम भी रखा है पहला घर मतलब ये पहला घर सुनके ही लोग इदर आ जाएंगे और अपना खुद का घर लेंगे और बहुत ही कम रेट में ये इदर फ्लैट्स मिलेंगे और मुझे पता है कि इस्रेयल जी का क्वालिटी उसमें नो कॉंप्रमाइज ये उनका सेंटेंस हम लोग ही सुनते है तो इस प्रकार से ये घोड़ गाव में एक अलग बिल्डिंग इदर दिखेगी ऐसा मुझे लगता है वहीं अपोरडेबल हाउसिंग के जरिये सामाने परिवारों के घर का सपना पूरा करने में जुटे यूनी मैक्स वर्ल्ड के CMD मुहमद इसराइल शेख ने प्रोजेक्ट की जानकारी देते हुए बताया कि पहला घर ऐसा बजट होम प्रोजेक्ट है जैसा पूरे खारगर और नौइमबई में कहीं भी उपलब्द नहीं है यहां वन आर के साड़े चौदा लाक में वन बीच के तेविस लाक में और टू बीच के मकान 31 लाक में सभी सुविधाओं के साथ उपलब्द हैं CMD इसराइल शेक और उनके पार्टनर्स ने कहा कि पहला घर रेंट हाउस से भी सस्ता है क्योंकि तलोजा फेश्टू गोड़ परिसर में जहाया प्रोजेक्ट है वहां मेट्रो रेलवे और अन्य सेवा सुविधाएं बेहत करीब हैं जो यहां के मकान लेने वालों के लिए फायदे का सौदा साबित होंगी में शिफ्ट होते हैं इसके बाद में परेशानी दिखती है घर में क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं हम उसको अवाइड करना चाहते हैं हम एक साल तक यहां पर हम उचीज को मिंटेन करें और उसी के ध्यान में रखते हैं हमने अपनी कंपनी युनिमेक्स वर्ल के साथ यून अपना फ्लैट होगा जिसमें आप रह सकेंगे और जीवन के अनभव को जीवन की यादों को सवार सकेंगे ने तो हम भाड़े पे रहते हैं जिस गर में रहते हैं कोई सेलीबरेशन किया अगला घर दूसरा होता है हमें कुछ याद ही नहीं रहता है यह हम व्याद नहीं र फ्लैट है जो बहुत अच्छे यूनिट का है प्लीज आईए और मैं दावा करता हूं कि आप लोग इस टैप की प्रॉपर्टी यो पहला घर ले रहे हैं उनके लिए माइली स्टोन रहेगा और एक बर अपना घर हो जाने के बाद बंबई में किसी भी स्थिति में लोग ब बस य करहा हुम लोगे अखर लोग यहोग लोगों कर देलिवरिय दे जिनके पहला गरॉग जिनके पहला घर होगा आप तोपको पता है मायन अगरे है यह जो भी आता है वह रचीज कमा लेता है लेकिं एक में कामानने के लिए उसकी आथी जिंद्गी चली जाती है तो हमारा यही एक सपना है कि हम वहरूस आदमी को जो परप्रांच से इस मुंबई शहर में आता है वो कुछ पैसे अपनी मोडी जमा करे उपनी जमा मुझी से फिर एक पहला गर खरीदे इसी के साथ हमने हमारा यह लॉंच किया है और आने वाले समय में यही हम करते रहेंगे यहां पहला घर की पहली बुकिंग कराने वाले राजिंदर सिंग ब्रार को यूनिमैक्स की ओर से जहां स्मार्ट फोन गिप्ट में मिला वहीं कई लोगों को भी लखी ड्रा के जरिये इनाम पाने का मौका मिला यहां युवा उद्यमी नुरूपल जयन्त पाटिल एडोकेट अजिस सिंग प्रोजेक्ट पार्टनर विक्रान्त मग्गू आर्कीटेक्ट दीपक ठाकरे समेत कई महत्पून आती थी भी मजूद थे